आप सभी का स्वागत है आज के इस नए सेशन में और हम लोग फिर से जुड़ रहे हैं आज सेकेंड क्लास में और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इंडियन economy, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में हम लोग Current अफेयर डिस्कस कर रहे हैं और इससे संबंधित यानी इंडियन economy के कंसर्न में हम लोग जो है कंसेप्ट, Current अफेयर, इसके अलावा पीवाईक्यू, इन सभी जो है आ, का एक कॉम्बिनेशन सीरीज हम लोग हम लोग लेकर चल रहे हैं। एक क्लास हो चुकी है और आज हम लोग की ये सेकेंड क्लास है, दूसरी क्लास है और इस क्लास में हम लोग प्रयास किए हैं या प्रयास कर रहे हैं कि और बेहतर प्रश्नों को लेकर के आपके सामने आए ताकि आपका कॉन्सेप्चुअल जो क्लैरिटी है वो भी ठीक हो और साथ साथ जो करंट रिलेटेड जो इश्यूज हमेशा बना रहता है इंडियन economy को लेकर के, उनसे संबंधित भी जो है हमारी समस्याएँ क्या हों, सॉल्व हों और हमारा जो आगे का एग्जाम है उसमें हमको इसका अच्छा रिटर्न भी मिले। ओके, सो बिना देर किए शुरू करेंगे आज का सेशन। ये आपका सेकंड आपकी क्लास है, ये दूसरी क्लास है। अगर आपने पहली क्लास नहीं देखी होगी तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर एंड द क्वेश्चन इज, निम्नलिखित बाजारों पर विचार करिए। There are certain type of market यहाँ पर दिए हुए हैं इन ऑप्शन में और पूछा जा रहा है कि कौन सा बाजार जो है आ, कौन सा बाजार इसमें से पूंजी बाजार के अंतर्गत क्या है, शामिल है, यानी कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ मार्केट है और आपको सवाल पूछा गया है कि पूंजी बाजार में उपयुक्त में से कितने शामिल हैं। ओके, सो जो है ऑप्शन है आपका, सबसे पहले सरकारी बॉन्ड बाजार की बात करते हैं। इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको थोड़ा बेसिक नॉलेज मार्केट के बारे में होना चाहिए, बाजार के बारे में होना चाहिए। जो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है, दरअसल खास करके हम इस मार्केट के बारे में बात कर रहे हैं जो भारतीय वित्तीय बाजार है। भारतीय वित्तीय बाजार को मुख्य रूप से दो भागों में डिवाइड किया जाता है, एक इंडियन मनी मार्केट और एक इंडियन स्टॉक मार्केट। भारतीय जो है stock market, stock capital market भी जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं, और दूसरा है Indian money market. Indian money market वाला जो पार्ट है it is totally regulated by Reserve Bank of India, RBI देखता है उसे, और जो कैपिटल वाला मार्केट वाला जो सेगमेंट है उसे सेबी जो है गवर्न करता है, सेबी रेगुलेट करता है। दोनों ही बाजार में जो प्रतिभूतियां आती हैं वो अलग अलग टाइप की आती हैं। मनी मार्केट में जो सिक्योरिटीज आती हैं वो अल्पकालिक होती हैं, वहीं पर जो जब हम कैपिटल मार्केट या स्टॉक मार्केट की जब बात करते हैं तो शेयर, बॉन्ड, डिबेंचर जैसे दीर्घकालिक प्रतिभूतियों को वहां पर जो है खरीदा बेचा जाता है। तो इस तरह का ये बाजार है और इसी आधार पर आपसे ये प्रश्न जो है वह पूछा गया है। सो, uh, सबसे पहला अगर हम बात करें यहाँ पर सरकारी बॉन्ड बाजार के बारे में बात करें तो सरकारी बॉन्ड बाजार एग्जैक्टली जो है ये रिलेटेड होगा आपका स्टॉक मार्केट से, यानी कि स्टॉक मार्केट में शेयर, बॉन्ड्स एंड डिबेंचर्स इन सभी इंस्ट्रूमेंट्स का ट्रेड किया जाता है। सो ये सीधा सीधा स्टॉक मार्केट या यूं कह सकते हैं हम लोग ये पूंजी बाजार से संबंधित जो है ये एक आपका पूंजी बाजार से संबंधित एक आपका क्या होगा, इंस्ट्रूमेंट होगा।
इसके अलावा अगर हम बात करें कॉल मनी मार्केट की बात करें अगर, या शीघ्रावधि द्रव्य बाजार की बात करें, तो ये जो है आपका संबंधित होता है मुद्रा बाजार से। ये संबंधित किससे होगा? मुद्रा बाजार से होगा, यानी इसे मनी मार्केट से संबंधित हम मानते हैं। कॉल मनी मार्केट की बात करते हैं तो इसमें भी तीन मार्केट होते हैं। एक आपका 24 आवर्स का होता है जिसे कॉल मनी कहते हैं, एक टू टू फोर्टीन डेज का होता है जिसे हम नोटिस मनी कहते हैं, एंड एक होता है 14 डेज से ज़्यादा एंड वन ईयर से कम इस, इसे माना जाता है और इसे हम टर्म मनी के नाम से जानते हैं। तो ये सारा का जो सारा जो मार्केट है ये एक्चुअली मनी मार्केट से रिलेटेड है। अगर हम ट्रेजरी बिल की बात करें तो treasury bill is also related with money market which is governed by the Reserve Bank of India. So stock बाजार की बात करें तो ये स्टॉक बाजार पूंजी बाजार को ही दरअसल हम जो है आम बोलचाल की भाषा में कई बार जो है इसे स्टॉक बाजार या स्टॉक मार्केट कहते हैं। सो, एकदम क्लियर हो गया, ये स्टॉक बाजार ये होगा, ये स्टॉक बाजार ये होगा, ये दोनों ही जो है मनी मार्केट से संबंधित है। इसका मतलब जो सही आंसर है पूंजी बाजार में उपयुक्त में से कितने शामिल हैं, तो एक ये शामिल है और एक ये शामिल है, यानी कि केवल दो जो है क्या है शामिल है। ये भी प्रश्न आपका यूपीएससी 2023 में यानी पिछले वर्ष आपके एग्जाम में सीधा ये प्रश्न पूछा गया था। क्लियर बात? तो पूंजी बाजार के अंतर्गत दो स्टेटमेंट जो है उपयुक्त सही है, सरकारी बॉन्ड बाजार और दूसरा क्या होगा स्टॉक बाजार। और ये दो जो ये जो आपके दो स्टेटमेंट होंगे, इंस्ट्रूमेंट होंगे, ये आपके संबंधित होंगे किससे? मनी मार्केट से। क्लियर बात? आई थिंक सो इसमें इस प्रश्न में आपको कोई अनक्लैरिटी नहीं होगी। इस प्रश्न का सही जवाब है केवल दो statement and the first and the one is fourth. ठीक है, इसी के साथ बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न हम लोग के स्क्रीन पर है एंड द क्वेश्चन इज, प्रश्न है आपका उदारीकृत प्रेषण योजना। ये एक इंपॉर्टेंट स्कीम है और हाल ही में भी इसमें एक बदलाव हुआ है और इस बदलाव के कारण ही यह जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम है या उदारीकृत प्रेषण योजना है, इसके तहत कौन सा कथन आपसे पूछा जा रहा है कि गलत है, यानी कि इस योजना के संदर्भ में आपको कुछ सूचना दी गई है और उस सूचना के आधार पर आपको बताना है कि इस योजना के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो सबसे पहला जो आपका इंफॉर्मेशन है वो ये है कि ये जो एलआरएस स्कीम है, लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम है, इस स्कीम की शुरुआत 2004 में हुई थी और ये एग्जैक्टली आपका करेक्ट आंसर है। लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के बारे में अगर एक लाइन बात करें तो कह सकते हैं हम लोग कि यह जो है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के द्वारा गवर्न की जाने वाली एक ऐसी योजना है जो भारत से अन्य देशों में जो है विदे, अन्य विदेशों में आ, मुद्रा के रेमिटेंस से संबंधित है। यानी अगर भारत से आप दूसरे देश में फंड ट्रांसफर करना चाहते हैं या रेमिटेंस करना चाहते हैं या प्रेषण करना चाहते हैं मुद्रा का, तो इससे संबंधित rule, regulation, guidelines, amount, size of amount, ये सब कुछ निर्धारित करने का काम इस लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के माध्यम से फेमा के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है।
सो, ये योजना एग्जैक्टली 2004 में शुरू की गई थी, क्या की गई थी, और ये एग्जैक्टली आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वह आपका सही स्टेटमेंट है। और हमें ध्यान में रखते हुए ये प्रश्न उत्तर पढ़ना है, यानी कि ऑप्शन पढ़ना है, जो कि यहाँ पर पूछा आपसे गलत जा रहा है। तो पहला ऑप्शन तो एकदम सही हो गया। दूसरा स्टेट, स्टेटमेंट की बात करें तो जो एलआरएस है, एलआरएस के तहत एक वित्तीय वर्ष में यानी in financial year two lakh fifty thousand dollar तक प्रेषण की अनुमति होती है। यानी कि कोई भी भारतीय निवासी भारत से दुनिया के अन्य किसी देश में ढाई लॉ ढाई लाख डॉलर यानी कि two lakh fifty thousand dollar तक जो है वह रेमिटेंस कर सकता है, यानी प्रेषण कर सकता है। और अगर इसके ऊपर की अनुमति चाहिए तो इसके लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा विथ आरबीआई। आरबीआई इसको परमिट करेगा तभी आप ढाई लाख के ढाई लाख डॉलर से ऊपर की धनराशि आप प्रेषित कर सकते हैं या रेमिट कर सकते हैं। तो ये बी ऑप्शन भी सही होगा। सी ऑप्शन की बात करें तो हाल ही में विदेशों में डेबिट कार्ड के तहत लेन देन को शामिल किया जा चुका है। यानी कि जो एलआरएस स्कीम है, इस स्कीम के अंतर्गत जो विदेशों में यानी कोई भारतीय है और अगर वह विदेशों में डेबिट कार्ड के माध्यम से अगर कोई आहरण कर रहा है, डेबिट कर रहा है अमाउंट, तो ये जो डेबिट अमाउंट होगा, ये डेबिट अमाउंट जो है इस लिमिट के अंदर कंसीडर कर लिया जाएगा। क्लियर बात। और ये हाल ही में एक सुधार के रूप में जो है फेमा ने इसे क्या किया, अनाउंस किया है। सो ये स्टेटमेंट भी एग्जैक्टली सही स्टेटमेंट हो गया और इसी स्टेटमेंट के कारण ही हम लोगों ने इस प्रश्न को फ्रेम भी किया है। क्लियर है। ऑप्शन डी की हम बात करें अगर, तो ऑप्शन डी कह रहा है यह योजना corporate partnership firms, partnership firms, okay, H U F यानी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली ट्रस्ट आदि के लिए भी जो है उपलब्ध है। सो, ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Exactly this scheme is not available for the corporate partnership firms, H U F and trust. ये ट्रस्ट के लिए या एच यू एफ फर्म्स के लिए या पार्टनरशिप फर्म्स के लिए एक्चुअली ये स्कीम्स जो है अवेलेबल नहीं है। ये जो है भारतीय निवासियों के लिए है या उनके लिए जो आरबीआई से जो है लाइसेंस प्राप्त हैं या जिन्हें मान्यता प्राप्त है, जो करंट और कैपिटल अकाउंट के माध्यम से जिनको जो है आरबीआई ने ऑथराइज्ड किया हुआ है। सो, ये ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है वो एग्जैक्टली आपका जो है गलत ऑप्शन है और आपसे पूछा भी जा रहा था गलत ऑप्शन। इट मींस अगर हम बात करें so option four will be the correct answer, यानी option D will be the correct answer according to the question. गलत पूछा गया है सो ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका क्या होगा, गलत ऑप्शन होगा। आई थिंक सो इस प्रश्न में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। या अगर स्कीम की बात करें तो इस स्कीम को एक बार फिर से जो है गो थ्रू जरूर हो जाएगा, ठीक से पढ़ लीजिएगा उसको, इसको इससे प्रश्न पूछे जाने की संभावना बन सकती है। क्लियर बात। जो नया इसमें इंक्लूजन है वो यही है कि डेबिट कार्ड को इंक्लूड कर दिया गया है, यानी डेबिट कार्ड कार्ड के माध्यम से जो डेबिट होगा अमाउंट इन फॉरेन वो एलआरएस स्कीम के इस जो है आ, इस जो है आ, जो सीलिंग है, ये जो अपर सीलिंग है, इस सीलिंग के अंतर्गत कंसीडर किया जाएगा।
क्लियर बात? सो, हम लोग आगे बढ़ेंगे अपने नए प्रश्न की तरफ। एंड द क्वेश्चन इज, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में मांग प्रेरित मुद्रास्फीति, हम लोग एक बहुत कॉमन टर्म है और एक बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता रहा है। मांग प्रेरित मुद्रास्फीति is known as demand pull inflation, इसे हम डिमांड पुल इन्फ्लेशन कहते हैं इंग्लिश में, या इनमें वृद्धि। पूछा जा रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में जो डिमांड पुल इन्फ्लेशन है या उसमें जो इंक्रीमेंट है या उसमें जो वृद्धि है किन कारणों से होती है, यानी डिमांड पुल इन्फ्लेशन के कारण पूछा जा रहा है। सिंपल लैंग्वेज में बात करें, what is the cause of demand pull inflation? So options are given, five options are given, पांच ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको इसमें से बताना है कि कौन से डिमांड पुल इन्फ्लेशन के कॉज हैं। तो एक एक करके हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले बात करें अगर हम लोग विस्तारवादी नीतियां, अगर सरकार या केंद्रीय बैंक के द्वारा विस्तारवादी एक्सपेंशनरी पॉलिसी अपनाई जाती है तो एक्सपेंशनरी पॉलिसी के माध्यम से बाजार में जो मनी सप्लाई होती है वो क्या होती है, बढ़ती है। और बाजार में तरलता बढ़ने से जो डिमांड है यानी कि जो मांग है, मांग भी क्या होगी, बढ़ेगी। और जब डिमांड बढ़ती है और सप्लाई उस जो है डिमांड को मीट नहीं कर पाता है, so the inflation becomes a demand pull inflation. So जो इन्फ्लेशन है वो डिमांड पुल हो जाता है, उसी को मांग प्रेरित मुद्रास्फीति कहते हैं। तो अगर यहाँ से कारण पूछा जा रहा है कि वृद्धि के कौन से कारण है, तो पहला को तो exactly correct answer, correct option दिख रहा है कि पहला एग्जैक्टली कारण है, कॉज है of demand pull inflation. Second option की बात करें तो दिस इज द राजकोषीय प्रोत्साहन, है ना। अगर सरकार के द्वारा कोई राजकोषीय प्रोत्साहन दिया जा रहा है आम जनता में, जैसे कि सरकार योजना के माध्यम से कोई फंड का आवंटन कर रही है, कोई विशेष आर्थिक सहायता दे रही है, कोई आर्थिक पैकेज का ऐलान कर, ऐलान कर रही है, तो इन किसी भी प्रोत्साहन के माध्यम से एग्रीगेट मनी सप्लाई बाजार में इंक्रीज होगा और जिससे जो है मांग में वृद्धि होगी, डिमांड में इंक्रीमेंट होगा। और ये जो मांग वृद्धि है वो वास्तव में मांग जनित मुद्रास्फीति यानी डिमांड पुल इन्फ्लेशन को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। सो ये दूसरा ऑप्शन भी क्या होगा, इसका कॉज होगा डिमांड पुल इन्फ्लेशन का। थर्ड ऑप्शन हम बात करें तो थर्ड ऑप्शन क्या कह रहा है, मुद्रास्फीति सूचकांकन मजदूरी एंड इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस। अब इंडेक्स, इन्फ्लेशन इंडेक्सेस वेजेस क्या होता है, जब तक ये हम नहीं जानेंगे तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि मांग प्रेरित मुद्रास्फीति में यह कारक है या यह बाधक है। सो, अगर हम मुद्रास्फीति सूचकांक मजदूरी की बात करेंगे तो हम लोग यहाँ पर देख पाते हैं दो टर्म दिए हुए हैं यहाँ पर, मुद्रास्फीति और मजदूरी। मुद्रास्फीति और मजदूरी का मतलब सिंपल ये होगा कि जो है जो वेज है यानी कि जो मजदूरी है, उस मजदूरी को अगर मुद्रास्फीति से जोड़ दिया जाए तो ये मुद्रास्फीति सूचकांक मजदूरी कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कि अगर किसी जो है आ, किसी आ, कह सकते हैं श्रमिक की जो मजदूरी है वह पाँच सौ रुपये है, कितने रुपए है, पाँच सौ रुपये है, और इन्फ्लेशन का रेट अगर टेन परसेंट बढ़ जा रहा है तो दस परसेंट जो है इस इन्फ्लेशन के रेट को अगर इसमें इंक्रीज कर दिया जाए या जोड़ दिया जाए तो इसे हम कहते हैं इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस कहते हैं हम लोग।
यानी ऐसी मजदूरी जो मुद्रास्फीति से प्रोटेक्टेड है, ऐसी मजदूरी को हम कहेंगे इन्फ्लेशन इंडेक्स इंडेक्सेस वेजेस के नाम से हम इसे जानते हैं। अब आप मुझे बताइए कि जो है जितनी हमारी आय है, महँगाई बढ़ने से अगर उतनी ही बढ़ जाती है तो हमारी जो मांग है जितनी थी उतनी ही रह जाएगी। हमारी आय जो है, हमारी मांग तब बढ़ेगी जब हमारी आय जो है हमारी वर्तमान आय से यानी वर्तमान मांग से अधिक हो जाए। क्लियर बात? यानी एग्जैक्टली अगर हम बात करें तो ऐसे हम कह सकते हैं कि हमारी आय उतनी ही बढ़ रही है जितनी कि महँगाई बढ़ रही है। महँगाई अगर जो है कम बढ़ती और हमारी आय बढ़ती तो इससे हमारी मांग ज़्यादा उत्पन्न होती, यानी डिमांड क्रिएट होता। लेकिन हो क्या रहा है कि जितनी महँगाई बढ़ रही है वो महँगाई को हमारी इनकम में जोड़ दिया जा रहा है। तो हम जितनी मांग पहले करते थे उतनी ही मांग हम आज भी कर रहे हैं। सो एग्रीगेट डिमांड में कोई एग्रीगेट डिमांड में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, और जब एग्रीगेट डिमांड में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा तो ये कैसे कॉज हो सकता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन का? ये मांग जनित मुद्रास्फीति का कॉज कभी भी नहीं होगा। ये ऑप्शन जो थ्री है exactly it is wrong option, ये गलत ऑप्शन है। उच्च क्रय शक्ति यानी लोगों के पास उच्च क्रय शक्ति है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। चौथे स्टेटमेंट की बात करें तो उच्च क्रय शक्ति का मतलब क्या होगा कि उच्च क्रय शक्ति तभी होती है जब हाथ में पैसा होगा। पैसा जितना ज़्यादा होगा, जेब में जितना पैसा ज़्यादा होगा, क्रय शक्ति उतनी ही ज़्यादा होगी। जितना पैसा कम होगा जेब में उतनी ही कम क्रय शक्ति होगी। तो ऑब्वियस सी बात है जब जेब में अधिक पैसा होगा तो मांग बढ़ेगी, और मांग जैसे ही बढ़ेगी सो वह डिमांड पुल इन्फ्लेशन की तरफ जो है वह कॉन्सेप्ट चला जाएगा। सो ये भी आपका डिमांड पुल इन्फ्लेशन को इंक्रीज करने का एक कॉज हो सकता है। हम बढ़ते हैं पांचवा ऑप्शन की तरफ, बढ़ती ब्याज दर। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, आप मुझे बताइए कि जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो आप बैंक से ज़्यादा पैसा लेंगे या कम पैसा लेंगे? जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा हुआ होता है तो जनरली लोग पैसा कम उठाते हैं मार्केट में, या रेट ऑफ इंटरेस्ट के बढ़े होने की वजह से मुद्रा जब महँगी हो जाती है तो मुद्रा के महँगे होने के कारण जो तरलता है, जो मनी सप्लाई है, वो क्या हो जाती है, कम होती है। और जब मनी सप्लाई कम होगी तो एग्जैक्टली जो है वास्तव में अगर हम बात करें तो ये कभी भी मांग प्रेरित मुद्रास्फीति का कारक नहीं बनेगी। इसका मतलब होगा कि ऑप्शन नंबर फाइव जो है वो क्या होगा, गलत होगा। ऑप्शन नंबर जो फाइव है वह कॉज नहीं होगा किसका, डिमांड पुल इन्फ्लेशन का। It means option number five, option number three ये जो है कारक नहीं है, और बाकी वन टू एंड फोर ये जो है तीन स्टेटमेंट है वह कारण है मुद्रास्फीति के। तो one two and three, one two and four, one two and four क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। यानी कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number A. I think इस प्रश्न के बारे में आप सारी अवधारणाएँ सीख चुके होंगे, आपको कोई इशू नहीं होगा इस प्रश्न को आपको समझने में, इस प्रश्न के कॉन्सेप्ट्स को डील करने में। सो, इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक से ही, भारतीय रिजर्व बैंक अगर बैंक दर को कम करने का, कम करने का कार्य करता है तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा। जब भी याद रखिएगा बैंक रेट को कम किया जाता है, सो पूछा जा रहा है तरलता से सवाल है, तो याद रखिएगा जो तरलता है वो क्या होती है, बढ़ती है। There will be a vice vice versa relationship between, या यूँ कह सकते हैं there will be a inverse relationship between the rate of interest and the liquidity. So अगर बैंक दर घटेगा तो तरलता बढ़ेगी और इसी का वाइस वर्सा होता है। अगर बैंक दर आरबीआई बढ़ाता है तो मार्केट में तरलता क्या होती है, कम होती है। तो बैंक दर अगर कम हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है जो तरलता है वो क्या होगी, बढ़ेगी। बाजार की तरलता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। Without any doubt doubt option number A is the correct answer, यानी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा भारत में 1991 में आर्थिक नीति के बाद उदारीकरण के बाद घटित हुआ है? यानी जो है भारत में 1991 के, अ, 1991 में जो आर्थिक सुधार हुआ, जो आपका लिबरलाइजेशन हुआ, एलपीजी जो पॉलिसी आई, उस पॉलिसी के माध्यम से या आर्थिक सुधार या आर्थिक नीतियों के उदारीकरण के माध्यम से क्या जो है इनमें से जो है इसके बाद क्या घटित हुआ, क्या कंपोनेंट हुआ है, जरा देखते हैं हम लोग। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, जीडीपी में कृषि का अंश बृहद रूप से बढ़ गया। याद रखिएगा जब जो है लिबरलाइजेशन हुआ तो जीडीपी का जो, जो कृषि का अनुपात है जीडीपी में वो घटा है और सेवा क्षेत्र का जो अनुपात है वह लगातार बढ़ा है आफ्टर 1991, और बहुत तेजी से सेवा क्षेत्र जो है उछाल मारा है इन कंपैरिजन ऑफ कृषि क्षेत्र इन जीडीपी। तो ये वाला जो पहला स्टेटमेंट है ना, ये गलत हो गया। क्लियर बात, कौन सा कथन पूछा जा रहा है, इसमें सही उत्तर चुनना है, तो ऑप्शन ये तो गलत हो गया। विश्व व्यापार में भारत के निर्यात का, निर्यात का अंश बढ़ा है, यानी कि जो 1991 के बाद से जब हमने लिबरलाइज किया, हमने ग्लोबलाइज किया economy को, तो वास्तव में देखा गया कि हमारा जो निर्यात है वह जो है उसमें बेहद बदलाव आया और इसमें वृद्धि देखने को मिली। Option number two is the correct answer. FDI का अंतर प्रवाह इनफ्लो बढ़ा है, यानी कि भारत कुछ वर्षों में, तो वर्तमान में कुछ वर्ष ऐसे रहे हैं जब सबसे ज़्यादा एफडीआई को अट्रैक्ट करने वाला जो है इंडिया एक कंट्री के रूप में जाना गया। तो जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है, या निवेश बढ़ा है, ये भी इम्पैक्ट हम पॉजिटिव के रूप में मान सकते हैं। भारत का विदेशी विनिमय भंडार बृहद रूप से बढ़ा है, यानी जो हमारा फॉरेक्स है वो एग्जैक्टली जो है अभी तो पिछले 2-3 महीने पहले फरवरी की रिपोर्ट है तो 652 ट्रिलियन डॉलर के आसपास हमारे पास अभी तक टोटल रिजर्व हो चुका है, यानी अपने जो है समय का या कह सकते हैं अभी तक का हाईएस्ट रिकॉर्ड जो है यह फॉरेन एक्सचेंज का भी दर्ज किया गया है। सो, जो है ये भारत का विदेशी मुद्रा भंडार में बृहद रूप से वृद्धि हुई है, यानी अगर हम देखा जाए सही उत्तर तो 1 2 3 उत्तर सही है, और अगर 2 3 4 की अगर हम बात करें तो 2 3 4 आपका ऑप्शन नंबर बी में है। It means option number B exactly correct question होगा ऑफ दिस क्वेश्चन, ये सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
इसी के साथ बढ़ेंगे हम लोग, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की बात करें तो 2013 में इस एक्ट को पास किया गया, इस अधिनियम को पास किया गया। और ये दरअसल मुख्य रूप से आप यहाँ पर हेडलाइन से देख सकते हैं, ये पूरी तरीके से खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा एक कानून जो है के रूप में इस अधिनियम को या इस जो है आ, आ, विधा को पारित किया गया। इस अधि इसके अंतर्गत बनाए गए जो उपबंध है, पूछा जा रहा है कौन सा कथन इसमें या जो इसमें इस अधिनियम के संदर्भ में जो ये कुछ कथन दिए हुए हैं और आपको बताना है कि इसमें कथन में से कौन सा कथन क्या है, सही है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं पहला स्टेटमेंट, केवल वही परिवार सहायता प्राप्त खाद्यान्न लेने के लिए पात्रता रखते हैं जो गरीबी रेखा से नीचे श्रेणी में आते हैं। इस बात को ध्यान दीजिएगा, ये स्टेटमेंट आपको बहुत कंफ्यूज कर सकता है। बहुत सारे लोग ये स्टेटमेंट या बहुत सारे बच्चे ये स्टेटमेंट ट्रिक टिक कर सकते हैं, जो कि खाद्यान्नों का जो वितरण है वह एक्चुअल में इस आधार पर ही था, गरीबी रेखा के नीचे पर ही जो है वितरित करने का आधार था। लेकिन जब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम national food security act pass किया गया तो इसमें जो है ये गरीबी रेखा से नीचे की बात नहीं की गई है। कहा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्र के लगभग 75% जनसंख्याओं को कवर करना है और शहरी क्षेत्र के 50% जनसंख्या को इस अधिनियम के अंतर्गत क्या करना है, कवर करना है। तो अगर इस अधिनियम के अंतर्गत बात करें तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, स्टेटमेंट सही नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट है, आ, किसी भी परिवार में अगर 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र की अगर कोई महिला है तो राशन कार्ड जो है आ, के प्रयोजन से वही परिवार की मुखिया होगी और राशन कार्ड उसी के नाम पर जो है इशू किया जाएगा। ये भ्रष्टाचार को कम करने के लिए एक बहुत प्रमुख उपाय के रूप में इस अधिनियम में पास किया गया है। तो राशन कार्ड में जो है या परिवार में 18 वर्ष से ऊपर की कोई भी जो महिला होगी वही जो है उसी को मुखिया माना जाएगा और ये विमेन एम्पावरमेंट को भी प्रमोट करने के लिए अधिनियम में यह विशेषता रखी गई है। सो ये स्टेटमेंट एग्जैक्टली आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। क्लियर बात, खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत। इसके अलावा बात करें गर्भवती महिलाओं या दूध पिलाने वाली माताओं को जो है गर्भावस्था के दौरान और उसके छह महीने के बाद तक प्रतिदिन 1600 कैलोरी वाला राशन घर ले जाने के हकदार हैं। ये दरअसल यहाँ तक तो सारी बातें ठीक हैं गर्भावस्था के दौरान और उसके छह महीने के बाद तक, यहीं से ये स्टेटमेंट गलत हो गया है। दरअसल 1600 कैलोरी वाला राशन की बात नहीं की गई है। इस अधिनियम में कहा गया है कि ऐसी महिलाएं जो है छह हजार रुपए के मातृत्व लाभ का हकदार होंगी।
यानी छह हज़ार रुपए का उनको मौद्रिक लाभ दिया जाएगा। ऐसी महिलाएं जिन्होंने जो है आ, किसी बच्चे को जन्म दिया है तो छः महीने के अंदर जो है आ, प्रसव के बाद छः महीने तक या छः महीने के बाद उनको आ, राशन तो मिलेगा ही मिलेगा, वो प्रायोरिटी बेसिस पर मिलेगा, लेकिन जो है छः हज़ार रुपये का मौद्रिक लाभ भी उन्हें उन्हें मिलेगा। सो ऑप्शन नंबर थ्री जो है एग्जैक्टली आपका गलत ऑप्शन हो जाएगा, केवल दूसरा ऑप्शन यानी कि ऑप्शन नंबर टू केवल सही है, केवल दो। क्लियर है ना? ऑप्शन नंबर टू जो है एग्जैक्टली आपका सही आंसर है। और इस सही आंसर के साथ हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। Option number B is the correct answer. ठीक है, आई थिंक सो कोई डाउट नहीं होगा। और हम लोग अपने सेशन के अंतिम पड़ाव में हैं और इसके पहले के क्लास में आपसे एक सवाल पूछा गया था, उम्मीद है, भरोसा है आप लोगों ने सवाल का जवाब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया होगा और सवाल का जवाब जरूर दिया होगा। भुगतान संतुलन के संदर्भ में कौन सा इनमें से चालू खाते से संबंधित है? तो एग्जैक्टली आपके पास चार ऑप्शन है और आपसे कूट पूछा जा रहा है कि कौन सा सही कूट है। तो व्यापार संतुलन की बात करते हैं तो बैलेंस ऑफ ट्रेड आता है ये, और एग्जैक्टली इसी को कहते हैं करंट अकाउंट कहते हैं। यही दरअसल मुख्य रूप से चालू खाते के रूप में भी इसी को इसी को जानते हैं। लेकिन जब करंट अकाउंट में कैपिटल अकाउंट जुड़ जाता है तो बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है, और जब केवल करंट अकाउंट्स की बात करते हैं जो विजिबल ट्रेड और इनविजिबल ट्रेड को शामिल करता है वो दरअसल जो है बीओटी का पार्ट हो जाता है। तो एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर ए जो है वो कंसिस्ट है करंट अकाउंट में। दूसरी बात करें हम लोग तो विदेशी परिसंपत्तियां, ये दरअसल पूंजीगत खाते का भाग होता है। ये जो है पूंजीगत खाते से संबंधित होता है, ये आपका पूंजीगत खाते से संबंधित होता है, कैपिटल अकाउंट से संबंधित होता है, चाहे वो विदेशी परिसंपत्ति हो, चाहे वो ऋण हो, है ना, चाहे बैंकिंग पूंजी हो, ये सारा जो है आपका फॉरेन एसेट या आपका पूरा का पूरा कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत आ जाएगा। अदृश्यों का संतुलन, अदृश्यों को हम लोग, अदृश्यों में हम लोग सेवाओं को लेते हैं यानी सर्विसेज को लेते हैं, and services exactly the part of चालू चालू खाता, ये करंट अकाउंट का पार्ट होगा। सो ऑप्शन नंबर थ्री जो है करंट अकाउंट का पार्ट होगा, और ये विशेष आहरण अधिकार जो है ये जो है आपका करंट अकाउंट का पार्ट एग्जैक्टली नहीं है। सो ऑप्शन ए यानी व्यापार संतुलन और ऑप्शन थ्री यानी अदृश्यों का संतुलन एग्जैक्टली आपका सही स्टेटमेंट है। एक और तीन, एक और तीन अगर देखा जाए सो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर होगा। यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर था। आप सभी लोगों ने, जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर सी आंसर दिया था, उन सभी जो है विद्यार्थियों का ये उत्तर बिल्कुल सही था। तो ये रहा पिछले वीडियो के प्रश्न का उत्तर, और ये रहा आज के लिए आपका एक नया प्रश्न, या आज के लिए आप, आपके लिए एक बेहतर प्रश्न, जिस प्रश्न का जवाब आपको देना है। बहुत ही एक कॉन्सेप्चुअल प्रश्न है, इसके बारे में आपको नॉलेज या इसके उत्तर देने के लिए आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। सामान्य अवधारणाओं को आप समझते हुए इसका आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन है, किन परिस्थितियों में पूंजीगत लाभ हो सकता है? कैपिटल गेन किन परिस्थितियों में हो सकता है? पहला है जब किसी उत्पाद की विक्रय में वृद्धि हो, यानी जब किसी प्रोडक्ट का सेल बढ़ता है। जैसे हमारे पास पेन है, 100 पेन बेचते थे, अब हम 200 पेन बेचने लगे, तो क्या कैपिटल गेन होगा क्या? सो आपसे ऑप्शन पूछा जा रहा है, ये ऑप्शन इसी के संदर्भ में दिया हुआ है। दूसरा है जब किसी संपत्ति के मूल्य में प्राकृतिक रूप से क्या हो, वृद्धि हो। प्राकृतिक रूप से वृद्धि होने का मतलब क्या होगा? जैसे मान लीजिए हमने कोई घड़ी खरीदी और अचानक से ये स्केयरसिटी में आ गया, ये अब मिल ही नहीं रहा है और इसकी वजह से प्राकृतिक रूप से इसके मूल्य में वृद्धि हो गई। क्लियर बात? तो ऐसा भी हो सकता है जब आप कोई रंगीन चित्र खरीदे और उसकी लोकप्रियता बढ़ने के कारण उसके मूल्य में वृद्धि हो गई, या आप कोई ऐसा सीनरी खरीदा, कोई आपने आर्ट खरीदा जो वास्तव में वर्ल्ड फेमस हो गया रातों रात और उसकी कीमत आपको 100 गुना मिलने लगा, तो क्या वो कैपिटल गेन कहा जाएगा? सो तीन ऑप्शन है और आपको बताना है कि सही कूट कौन है। क्या तीनों ही कैपिटल गेन होगा या केवल दो होगा या केवल एक होगा? आई थिंक सो अभी तक हम लोगों ने जितनी बातचीत किया उन सभी बातचीत से आपको सारी बातें क्लियर हुई होंगी, सारे प्रश्नों का जवाब आपको ठीक से समझ में आया होगा। इसके बावजूद अगर आपको कोई डाउट रह गया होगा सो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं और प्रश्न के जवाब को देने के लिए पीछे नहीं हटना है। अपना आंसर जो है गलत या सही जैसा भी आप जो है समझ पा रहे हैं प्रश्नों को, आप जवाब देने का प्रयास जरूर कीजिएगा। सो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन में बने रहने के लिए। फिर मिलेंगे हम लोग अप, अपने अगले एपिसोड में कुछ नए और, और बेहतरीन प्रश्नों के साथ, कुछ करंट अफेयर के साथ और कुछ बेहतर कॉन्सेप्ट के साथ। आप सभी लोगों का वेरी वेरी थैंक यू।